यह देखो यहां से लेकि यहां तक यह पाओं का चिन्हा पेर का चिन्हा है मतलब यह एक है और एक यहां में था यह दो पाओं का चिन्हा है यह वाला तो उतना पता नहीं चल रहा है पर यह वाला को अच्छा से देखो यह देखो यहां से ऐसे और वहां से पेर इतना और यह से इतना बड़ा पाओं का चिना है और यह रियल है कोई बनाया कि कोई यह सब नहीं है यह रियल है है आज मेरा खुट्रा में है दूसरा दिन और नाम है यह वह जगहा है जो टाइम में रामायाण पढ़र हो गये तो उसमें देखना राम जब बनवास जाते थे ना तो जही रस्ता होके गिये थे और वहां में एक दिन रुके थे तो यह जगा है वहां में और यूटूब में सर्च करके देखना एकमा टिमना पाहड तो आज आएगा बहुत सरा वीडियो तो आज मैं पहली बार जा रहा हूं मैं देखा नहीं तो यह लिखे जा रहा है मेरेको आज द 20 किलोमेटर का सफर करके फाइनल यह हम लोग पहाड का सिधा नीचे में है गार यहां पार्क करेंगे उपर चलेंगे मैं तो रस्ता देखा नहीं हूँ यहीं से तो यहीं से हम लोग चल चल के जाएंगे ऐसे देखो पूरा जारकंडोला फीला आ रहा है यह खाली पत्थर क देखेगा यह देखो आधा रस्ता में यहां कि मेरा तोहलत खराब हो गया है अब यह और उपर जाना है एक बार मैं दूर-दूर का नजारा दिखा देता हूं यह से देखो मैं तो पूरा थक गया हूँ और एक वहां में बस जा रहा है देखो जूम करके दिखाता हूं यह देखो और पूरा दूर दूर तक खालही पहाड़ परवद, जंगल ऐसे नहीं सब दिखा देगा सब्सक्राङे आए हम लोग इसे चैप सहे चेहे रहा होगा मेरा मेरा हैफ़ां इसे हाइट है जाते हमसिता हूप आया पड़ियो, ला इक यह परने में प्सक्थ मुर्स ahy देखो यहां में पूजा उजा करने के लिए आते हैं दूर दूर से तो ऐसा है यह जगह उपर आभी और बाकी है हम लोग तो आधा रस्ता है यह ओ जगह है जब राम भगवान सब बनबास गिये थे ना ओटाइम यही रस्ता होके कहीं गिये थे तो यहां में कुछ दिन रु जाना खंड गिया थे तो जार खंड पत्थर का उपर पत्थर रखा हुआ था ओशी सेम है पर यह थोड़ा अलग पत्थर है अच्छा दिख रहे यह देखो बेरेसे भी बड़ा बड़ा हाइट है दूर दूर तक पूरा जंगल जंगल ऐसे लगेगा जैसे कि आमेजन कोई जंगल जेसे लगेगा यह देखो यहां से लेकि यहां तक यह पाओं का चिनहा पेर का चिनहा है मतलब यह एक है और यहां में था यहां में देखो अच्छा से देखो यहां से लेकि ऐसे पूरा यहां तक यह दो पाओं का चिनहा है यह वाला तो तो तरह पता नहीं चल रह पर यह वाला को अच्छा से देखो यहां से ऐसे और वहां से पेर इतना और यहां से इतना बड़ा पाओ का चीना है और यह रियल है कोई बनाया कि कोई यह सब नहीं है यह रियल है यहां का तो थोड़ा हाभी मिट गया है पर यह देखो यार पहली बार मैं ऐसे रियल देख पहले कभी देखा नहीं था, वो साइड में उंगली का चिना है पर फिलाल उतना पता नहीं चल रहा है, पहली बार ऐसा लाइफ में देख रहा हूं, तो ये सच में देखने है लाइफ पूरा है और इसमें कोई यकिन करे या ना करे, ऐसा कुछ है यहाँ में, अगर यकिन नह पहली बार देखा और मेरे को जटका लगा, जब मेरा भाई बोला ये देखो पाउं का चीना, अभी वो आगे जाएंगे और आगे बाकी है, तो पाउं का चीना जो था, वो साइड में है, और आभी आगे चल के देखते हैं, आगे कुछ मंदीर जैसा है, यहाँ में पानी ह से उपर टॉप में, यही में पुझा होता है, तो एक बार में दिखा देता हूं साबसे, तो गैस यह देखो, यहाँ में पुझा उजा करते हैं सब को यह देखो, वो सिबलिंग, वो मता, तिर्शूल, अभी यहाँ से आगे चलते हैं, आगे और भी कुछ-कुछ है, तो आ तो यहां में काफी सच में रियालिटी जैसा है आएगा और देखेगा तो लगेगा कि हाँ यहां में कुछ था कोई भगवान लोग पहले आये थे और रूके थे ऐसा कुछ देखने लाई थे हैं और एक सिबलिंग मैं दिखाता हूं यह कोई पत्थर का ऐसे कुछ रखा वाल नहीं है वो पहले से ही है बस साइड साइड में थोड़ा सिमेंट से यह करके बना दिये हैं बाकी जो सिबलिंग जो है वो रियल है पहले का ही है तो मैं एक बार दिखाता हूं आप लोगों को तो लोग करके रखे फिर भी मैं बाहर से दिखा देता हूं यही दूखो यहां से चलते हैं आगे हमें मंदिर बन रहे साइब पर आधा काम हुआ है देखो वो साइड में और जंडा सब गड़ा हुआ है वो साइड भी जाके देखते हैं मैं तो न्यू हूँ तो मेरे को पता नहीं है पर फिलाल और भी आगे बहुत कुछ है और यहां का पत्थर देखो बड़ा बड़ा तो यह पत्थर को अच्छा से दिखना ध्यान से दिखना क्योंकि जितना भी पत्थर है यहां में यह सबसे पत्थर अलग है क्योंकि यह पत्थर जो है यह हर साल जगा चेंज होते रहता है ऐसा यहां का लोग का कहना है अब सच ह या जूट मेरे को तो नहीं पता, पर ऐसा सब कोई कहते हैं, कि ये पथर जो है, ओ कभी यहाँ, अगर ये साल यहाँ रहेगा, तो अगले साल ये साड रहेगा, अब ये 100% सच है या ये नहीं पता, पर यहाँ का लोगों का कहना है ये, तो इसलिए मैं दिखा रहा हूँ ये अच्छा से देखो, बाकि ये जितना भी पथर है, ये सब पथर से अलग है ये, तो ये साल में आया हूँ, ये 2022 है, अगर 2023 में मैं कभी आऊँगा, तो ये देखो, ये पथर जो है, पथर से minimum इतना दूरी में है, देखो अच्छा से, और अगले साल आऊँगा, तो ये बहुत कुछ देखना बाकी ही अभी, पूरा लाश्ट तक आगी है हम लोग, अभी इसका उपर जा के देखते हैं, और कुछ है कि, ये थेट तो ज्यादा तर पथरी है, फिर भी एक बार देखते है, दूर दूर तक पथरी पथर है, ये देखो, बड़ा बड़ा पथर है, दूर दूर तक खेत खेत, और ये सब जो पथर है, अंडा जैसा दिख रहा है, देखो, होलिवड मूभी देखना, वह इसे सेम दिखाई दे रहा है, या में, अभी यहाँ से वापस चलते हैं, तो एक बार इसको और बार देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ का जितना भी जो सबसे ज़्यादा मेरेको ये लगा पुरा, लाएका गलू धुखला पाह। जो दूर से बीड़ से दिख रहा है, दूर से पता चलता है कि यह पाहू का निशानी है, तो दूर से पता चलता है, यह पीछे का पाऊ है, मतलब पाऊ का पीछे सेड और यह सेड से उंगली वहल पता चलता है फिर भी अच्छा से देखो यह कि देखो तो यह देखो और पुरा मैं घोड़को दिखा देे तो एक एकमा टिमना पहार तो आप लोग को रस्ता बता देंगे आजाना आराम से और एक बार धरसन कर लेना यहां में आके अब हम लोग यहां से चलते हैं क्योंकि आभी शाम होनें वाला है और हम लोग का भी जाना है 20 कृमेटर दूर है तो यहां से हम लोग को निकलना पड़ेगा तो मिलते हैं कल सुबा और एक निव वीडियो में और वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो को लाइक और मेरा चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा तो मिलते हैं कल सुबा नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन, जय भारत.